30 अगस्त 2023 रक्षाबंधन डेट पर भद्रा काल में राखी बांधना अशुभ है। रक्षाबंधन पर भूल कर भी न करें ऐसी गलतियाँ। राखी कैसे बांधना होता है शुभ, रक्षाबंधन पर करें यह उपाय। रक्षाबंधन पर भद्रा काल में राखी बांधना अशुभ होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार भद्रा काल में विवाह, गृह प्रवेश, मुंडन, जनेऊ संस्कार करना भी वर्जित है। जब भद्रा काल रहे तो इस दौरान पूजा पाठ और ध्यान करना चाहिए। शनि महाराज की तरह ही खतरनाक है शनि की यह बहन। शनि महाराज की टेढ़ी नज़र से भला कौन नहीं डरता। शनि क्रोधित हो जाए तो राजा को भी भिखारी बनाने में इन्हें देर नहीं लगती। यही कारण है कि शनि को ज्योतिष शास्त्र में पाप ग्रह कहा गया है। शनि महाराज की तरह ही इनकी बहन भद्रा भी काफ़ी खतरनाक मानी जाती हैं। ज्योतिष शास्त्र में कहा गया है कि सूर्यदेव की इस पुत्री का स्वरूप बड़ा ही भयंकर है। रंग काला, केश लंबे और दांत विकराल है। जन्म लेते ही यह संसार को खाने के लिए दौड़ पड़ी, यज्ञों को नष्ट कर दिया, मंगल यात्रों में बाधा डालने लगी। इनके इस व्यवहार के कारण किसी भी देवता ने विवाह करने से मना कर दिया। सूर्यदेव ने जब विवाह के लिए स्वयंवर का आयोजन किया तो भद्रा ने उसे भी नष्ट कर दिया। तब ब्रह्मा जी ने भद्रा से कहा कि हे भद्रा, तुम बौ, बालौ, कौलौ, तैतिल आदि करणों के अंत में सातवें करण के रूप में स्थिर रहो। इस तरह ब्रह्मा जी ने भद्रा को समय का एक भाग दे दिया। ब्रह्मा जी ने भद्रा से यह भी कहा कि जो व्यक्ति तुम्हारे समय में यात्रा, गृह प्रवेश, खेती, व्यापार और मांगलिक कार्य करे, तुम उसमें विघ्न डालो। जो तुम्हारा आदर न करे उसका कार्य ध्वस्त कर दो। भद्रा ने ब्रह्मा जी की यह बात मान ली और समय के एक अंश में विराजमान हो गई। इसलिए किसी भी शुभ काम का आरंभ भद्रा काल में नहीं किया जाता है। क्यों नहीं बांधते भद्रा काल में राखी? भद्रा काल में राखी बांधना वर्जित होता है। इसके पीछे कई कथा प्रचलित है। पौराणिक कथाओं के अनुसार रावण की बहन शूर्पणखा ने भद्रा काल के दौरान राखी बांधी थी, जिस कारण रावण और उसके साम्राज्य का अंत हो गया था।
इस कारण से जिस वर्ष भी रक्षा बंधन पर पूर्णिमा तिथि पर भद्रा काल रहता है, उसमें राखी नहीं बांधी जाती है। वहीं एक अन्य कथा के अनुसार भोलेनाथ भद्रा के समय तांडव करते हैं, इसलिए भी भद्रा काल के समय शुभ नहीं होता है। वहीं भद्रा सूर्यदेव की पुत्री और शनिदेव की बहन है। भद्रा स्वभाव से बहुत ही उग्र होती हैं, इस कारण से भी भद्रा को अशुभ माना जाता है। पूर्णिमा तिथि का प्रारंभ 30 अगस्त 2023 की सुबह दस बजकर अंठावन मिनट से। पूर्णिमा तिथि का समापन 31 अगस्त की सुबह सात बजकर सात मिनट बाद। भद्रा की शुरुआत 30 अगस्त की सुबह दस बजकर उनसठ मिनट से। भद्रा की समाप्ति 30 अगस्त की रात नौ बजकर एक मिनट पर। राखी बांधने का मुहूर्त 30 अगस्त की रात नौ बजकर तीन मिनट से 31 अगस्त सुबह की सात बजकर सात मिनट तक रहेगा। रक्षाबंधन भद्रा पुंछ 30 अगस्त की शाम पाँच बजकर तीस मिनट से शाम छः बजकर इकतीस मिनट तक। रक्षाबंधन भद्रा मुख 30 अगस्त की शाम छः बजकर इकतीस मिनट से रात आठ बजकर ग्यारह मिनट तक। राखी कैसे बांधना होता है शुभ? राखी का त्यौहार भाई बहन के आपसी स्नेह और प्रेम का प्रतीक होता है। शास्त्रों में राखी बांधने के लिए कुछ नियम बताए गए हैं। सबसे पहले राखी पर भद्रा काल रहित मुहूर्त का विचार करके राखी की थाली सजाएं। राखी की थाली में रोली, कुमकुम, दीपक, राखी और मिठाई रख लें। फिर भाई को पूर्व या उत्तर दिशा में मुख करके बैठना चाहिए। इसके बाद भाई के सिर पर रुमाल या फिर कोई कपड़ा जरूर रख दें और अंत में भाई की आरती उतारकर मिठाई खिलाएं। प्राचीन ग्रंथों में भद्रा को सूर्य की कन्या और शनि की बहन माना गया है। कहते हैं कि इसकी उग्र प्रकृति को शांत करने के लिए ब्रह्मा ने भद्रा को काल गणना यानी पंचांग के करण में स्थान दिया, जहां उसका नाम विष्टिभद्र या विष्टिकरण रखा गया। अक्सर भद्रा को अशुभ समझने की भूल की जाती है, पर सदैव भद्रा सदैव अशुभ नहीं होती। यूं तो भद्रा में उत्सव, गृह प्रवेश, यात्रा, विवाह सहित कई प्रकार के शुभ कर्म निषिद्ध हैं, परंतु यज्ञ, विभाजन, वाद विवाद, प्रतियोगिता, वैज्ञानिक, तकनीकी या तंत्र कार्य, मुकदमे व राजनैतिक प्रयोजनों में भद्रा को सफलता प्रदायक माना गया है। 30 अगस्त बुधवार को दस बजकर अंठावन मिनट सुबह में भद्रा काल में श्रावण माह की पूर्णिमा तिथि आरंभ हो गई है। पूरे दिन भद्रा काल का छाया रहेगा, जिसके चलते दिन भर रक्षा बंधन पर राखी नहीं बांधी जा सकेगी। 30 अगस्त को राखी बांधने के लिए कुल मिलाकर एक घंटा बारह मिनट का समय मिलेगा। श्रावण पूर्णिमा के दिन रक्षा सूत्र बांधने की परंपरा वैदिक काल से ही चली आ रही है। इस दिन लाल कपड़े के एक भाग में सरसों तथा अक्षत रखकर उसे लाल धागे से बांधकर शुद्ध पात्र में रखकर भगवान विष्णु की प्रतिष्ठा करें। फिर षोडशोपचार विधि से पूजा कर उसे कलाई में बांधे और अपने घर के मुख्य द्वार पर भी बांधे। इससे आपकी और आपके परिवार की रक्षा होगी तथा कोई भी विघ्न बाधा नहीं सताएगी। रक्षाबंधन के दिन बहनें अपने भाई की कलाई पर रक्षा के लिए राखी बांधती हैं और भाई अपनी बहनों को उपहार देते हैं। रक्षाबंधन पर बहनें राखी बांधने से पहले सज संवर कर तैयार होती है। बहनें रक्षाबंधन पर हाथों में मेहंदी जरूर लगाती हैं। रक्षाबंधन पर जहां भाई की कलाई पर राखी सजी होती है, वहीं बहनों की हथेलियों पर मेहंदी की खूबसूरत और तरह-तरह की डिजाइन भी सजी रहती है। किस कलाई में बांधे राखी? शास्त्रों के अनुसार पुरुषों और अविवाहित कन्याओं को दाएं हाथ में रक्षा सूत्र बांधना चाहिए और विवाहित स्त्रियों के लिए बाएं हाथ में कलावा बांधने का विधान है। कलावा बंधवाते समय उस हाथ की मुट्ठी को बंद रखकर दूसरा हाथ सिर पर रखना चाहिए। कलावे का बांधा जाना हमें उस संकल्प को याद करते रहना तथा उसकी पूर्ति के लिए प्रयास करते रहना सिखाता है। मनोवैज्ञानिक दृष्टि से हाथ में कलावा बंधे होने से व्यक्ति को स्वयं ही परमात्मा द्वारा अपनी रक्षा होने का आभास होता है, जिससे मन में शांति व आत्मबल में वृद्धि होती है। व्यक्ति के मन मस्तिष्क में बुरे विचार नहीं आते।
Rakhi पर अपने इष्ट देव की विधिवत पूजा अर्चना करें, फिर सबसे पहले भगवान गणेश को रक्षा सूत्र बांधें और घर के मंदिर में अपने अपने इष्ट देव की पूजा करते हुए घी का दीपक जलाएं और उन्हें रक्षा सूत्र अर्पित कर आशीर्वाद लें। रक्षाबंधन पर भूल कर भी न करें ऐसी गलतियां। दरअसल 30 अगस्त को सावन पूर्णिमा तिथि के शुरू होने के साथ भद्रा भी शुरू हो चुकी है। भद्रा में राखी बांधना शुभ नहीं होता है। भद्रा का समापन रात को 9 बजे के बाद ही होगा। ऐसे में 30 अगस्त को राखी बांधने का शुभ मुहूर्त रात 9 बजे के बाद ही रहेगा। बहनों को भाइयों की कलाई में राखी बांधते समय कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। बहनों को भाई की कलाई पर राखी भूलकर भी उत्तर पश्चिम दिशा में बैठकर नहीं बांधनी चाहिए। राखी बांधते समय बहनों का चेहरा दक्षिण पश्चिम दिशा में और भाइयों का चेहरा उत्तर पूर्व की दिशा में होना चाहिए। रक्षाबंधन पर काले रंग के कपड़े पहनकर भाइयों को राखी नहीं बांधनी चाहिए। कभी भी बहनों को काले और नीले रंग की राखी को भाइयों की कलाई में नहीं बांधनी चाहिए। राखी बांधने के बाद भाई की आरती जरूर उतारें और घर पर दीपक भी जरूर जलाना चाहिए। राखी बांधते समय इस मंत्र का जरूर करें जाप। रक्षाबंधन पर भद्रा काल का अशुभ छाया पड़ने के कारण आज दिन भर राखी नहीं बांधी जा सकती है 30 अगस्त 2023 को। वैदिक ज्योतिष शास्त्र में राखी को लेकर कुछ नियम बताए गए हैं। रक्षाबंधन पर रक्षा सूत्र का रंग लाल, पीला और सफ़ेद रंग का होना चाहिए। वहीं काले और नीले रंग की राखियों से बचना चाहिए। इसके अलावा राखी बांधते समय शास्त्रों में वर्णित मंत्रों का जाप अवश्य ही करना चाहिए। राखी बांधने का मंत्र: येन बद्धो बलि राजा दानवेंद्रो महाबलः तेन त्वाम रक्ष बध्नामि रक्षे माचल माचलः। रक्षाबंधन पर सूर्य और शनि हुए आमने सामने। इस वर्ष 30 अगस्त 2023 को रक्षाबंधन पर ग्रहों के गोचर का एक खास संयोग बना रहा है। इस बार ज्योतिषीय गणना के मुताबिक रक्षाबंधन के दिन शनि ग्रह अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ की यात्रा पर हैं। कुंभ शनि की स्वयं की राशि है और 30 वर्षों के बाद शनि अपनी ही राशि में दोबारा से आए हैं।
वहीं सूर्य जो कि शनि के पिता हैं, वे एक दूसरे के आमने सामने लगभग 180 डिग्री की स्थिति पर होंगे। सूर्य भी अपनी खुद की राशि और शनिदेव भी अपनी राशि में है। इस तरह से दोनों एक ही एक दूसरे के आमने सामने हैं। raksha bandhan 2023 तिथि और शुभ मुहूर्त। 30 अगस्त 2023 को श्रावण माह की पूर्णिमा तिथि है और आज ही सावन का आखिरी दिन भी है। हिंदू पंचांग के अनुसार हर वर्ष श्रावण माह की पूर्णिमा तिथि पर रक्षाबंधन का त्योहार मनाया जाता है, लेकिन इस बार रक्षाबंधन 30 और 31 अगस्त दोनों ही दिन मनाया जाएगा। दरअसल 30 अगस्त को पूर्णिमा तिथि के आरंभ के साथ ही भद्रा लग जाएगी और यह भद्रा काल पूरे दिन तक चलेगी। भद्रा काल में राखी बांधना अशुभ होता है। ऐसे में आज 30 अगस्त को श्रावणी पूर्णिमा होने के बावजूद राखी नहीं बांधी जा सकेगी। भद्रा रात के नौ बजकर एक मिनट पर समाप्त होगी, फिर राखी बांधी जा सकती है।